नेक्स्ट टॉपिक देखो, choke coil. चोक का मतलब क्या होता है? चोक का मतलब होता है रुकावट। कौन सी कॉयल? Choke coil. अच्छा, ये choke coil क्या चीज़ है? choke coil एक सिंपल इंडक्टर ही होता है, लेकिन उसका सेल्फ इंडक्टेंस काफ़ी ज़्यादा होता है। उससे बेनिफिट क्या होगा वो देखते हैं, और उसका रेजिस्टेंस काफ़ी कम होगा। मतलब जैसे मान लो कि आपके पास एक आयरन का कोई एक पीस है, आयरन की एक रोड है, और उसके ऊपर आपने एक कॉयल को लपेट दिया, है ना, तो उससे उसका सेल्फ इंडक्टेंस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। जैसे एक कॉयल को अगर आप आयरन के पीस के ऊपर लपेटते हो ना, ये एक सॉफ्ट आयरन का पीस है और इसके ऊपर हमने क्या किया, एक कॉयल को इस तरीके से, कॉयल को या सोलेनॉइड को इस तरीके से लपेट दिया, तो सॉफ्ट आयरन पीस के ऊपर लपेटने से क्या होगा, इसका जो सेल्फ इंडक्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। क्या चीज़ बढ़ जाएगी? Self inductance. ये सॉफ्ट आयरन पीस है और इसको भी हम प्लेटेड यूज़ करते हैं। प्लेटेड यूज़ करने का मतलब ये है कि पतली पतली जो प्लेट्स है उनसे मिला के इसको बनाया जाएगा। मतलब ये क्या होगा, ऐसे पतली पतली शीट्स होंगी और उन उनको एक के ऊपर एक रख के हम ये वाली स्ट्रक्चर बनाएंगे इसमें। मतलब आप ये मान लो कि जैसे एक पतली सी शीट है, उसके ऊपर एक के ऊपर एक रखते गए इस तरीके से, और अलग अलग जो शीट्स हैं वो एक दूसरे से इंसुलेटेड होती हैं क्योंकि बीच में हम इंसुलेशन यूज़ करते हैं। उन प्लेट्स के ऊपर प्लास्टिक की एक पतली सी लेयर होती है, कोटिंग होती है, जिससे क्या होगा वो हर एक प्लेट एक दूसरे से सेपरेट होगी। ऐसा अपन इसलिए करेंगे ताकि उस मेटल पीस के अंदर या सॉफ्ट आयरन के अंदर एडी करंट प्रोड्यूस नहीं हो। एडी करंट कब प्रोड्यूस होता है? जब एक वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड किसी भी मेटल ऑब्जेक्ट से पास होता है तो उसमें करंट प्रोड्यूस होना स्टार्ट हो जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एडी करंट। और वो एडी करंट क्या करता है, हीट प्रोड्यूस करता है। हीट से क्या होगा, ये जो कॉयल आपने इसके ऊपर लपेटी हुई है, ये हीट की वजह से क्या हो सकती है, इसका इंसुलेशन पिघल सकता है। क्योंकि कॉयल बनाने के लिए हम इंसुलेटेड कॉपर वायर यूज़ करते हैं, पता है क्या आपको? इंसुलेटेड मतलब उस पर भी एक प्लास्टिक की पतली सी लेयर होती है ताकि जितने भी टर्न्स आप बनाओ वो सब एक दूसरे से सेपरेट रहे, नहीं तो वो शॉर्ट हो जाएंगे आपस में, कनेक्ट हो जाएंगे। तो इसलिए अपन ये जो प्लेटेड, यहाँ पे जो सॉफ्ट आयरन पीस यूज़ करते हैं, प्लेटेड बोलते हैं इसको। कैसा यूज़ करेंगे? प्लेटेड। प्लेटेड जो सॉफ्ट आयरन पीस है वो क्यों यूज़ किया? To reduce eddy current. ये एडी करंट को मिनिमाइज करने का तरीका होता है। एडी करंट वो करंट है जो वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड की वजह से किसी मेटल बॉडी के अंदर प्रोड्यूस होता है। उसको मिनिमाइज करने के दो तरीके हैं, या तो उस मेटल बॉडी में कुछ होल कर दो जगह जगह पे, उससे एडी करंट मिनिमाइज होता है। और दूसरा तरीका क्या है, उसको प्लेटेड बना दो, अलग अलग प्लेट से मिला के बना दो और फिर उन प्लेट्स को एक दूसरे से इंसुलेट कर दो।
अगर किसी एक प्लेट के अंदर एडी करंट प्रोड्यूस भी होगा तो वो बाकी प्लेट्स को अफेक्ट नहीं कर पाता और उससे ज़्यादा हीट प्रोड्यूस नहीं होती। तो ये एक मेथड होता है जिससे हम एडी करंट को रिड्यूस करते हैं। ये सॉफ्ट आयरन रखने की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि किसी भी कॉयल या सोलेनॉइड का जो सेल्फ इंडक्टेंस होता है, जैसे सोलेनॉइड का सेल्फ इंडक्टेंस की अगर मैं बात करूँ तो इसका फॉर्मूला होता है mu naught N square A upon L. L इसकी लेंथ होती है और ए इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया होता है। ये जो क्रॉस सेक्शनल एरिया ये कितना है, ए। एन क्या है, नंबर ऑफ टर्न्स, और म्यू नॉट क्या है यहाँ पे, magnetic permeability of free space. अगर मैं इस सोलेनॉइड के अंदर एयर या वैक्यूम रखता हूँ तो मुझे यहाँ पे क्या पुट करना है, म्यू नॉट। लेकिन अगर मैं इसके अंदर एक आयरन की रोड रखता हूँ तो आयरन के लिए म्यू की वैल्यू म्यू नॉट से काफ़ी ज़्यादा होती है। तो अगर मैं आयरन की रोड रख रहा हूँ तो यहाँ पे क्या पुट करूँगा, म्यू। म्यू का मतलब है magnetic permeability of the medium. Mu naught का मतलब क्या था, magnetic permeability of free space. मतलब एयर या वैक्यूम है तो उसके लिए म्यू नॉट की वैल्यू पुट करेंगे। म्यू नॉट होता है four pi into ten raise to power minus seven, बहुत छोटी वैल्यू होती है। लेकिन जैसे आप आयरन की रोड इसके अंदर रखोगे तो आयरन के लिए म्यू काफ़ी ज़्यादा होगा, उससे क्या फ़र्क पड़ेगा, कॉयल का या सोलेनॉइड का सेल्फ इंडक्टेंस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये जो एक तरह से आपने सोलेनॉइड यूज़ करी है यहाँ पे, इसको हम choke coil भी बोलते हैं। और choke coil का सेल्फ इंडक्टेंस एल क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा होता है, हाई सेल्फ इंडक्टेंस, ये याद रखना है। हाई सेल्फ इंडक्टेंस यानी एल क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा, और लो रेजिस्टेंस होगा, रेजिस्टेंस काफ़ी कम है। रेजिस्टेंस क्या है, काफ़ी कम। रेजिस्टेंस कम करने के लिए क्या किया है, ये जो कॉयल आपने बनाई है ये थिक कॉपर वायर की बनी होती है, मोटा कॉपर वायर इसके लिए यूज़ करते हैं। और जितना ज़्यादा क्रॉस सेक्शन होगा वायर का, मोटाई जितनी ज़्यादा होगी उसका रेजिस्टेंस उतना ही कम रहेगा। तो रेजिस्टेंस कम होता है। रेजिस्टेंस कम रखने का रीजन ताकि हीट कम प्रोड्यूस हो। रेजिस्टेंस का काम क्या है, हीट प्रोड्यूस करना। जब उसमें से करंट पास होगा तो क्या करेगा वो, हीट प्रोड्यूस करेगा। तो ये दो बातें याद रखनी है इसके लिए कि choke coil क्या है। choke coil एक हाई सेल्फ इंडक्टेंस, इंडक्टेंस और लो रेजिस्टेंस की एक कॉयल होती है। और इसका काम क्या होता है, तो काम है इसका सर्किट का इंपिडेंस इंक्रीज करना। ऐसे सर्किट में इंपिडेंस को बढ़ाने के लिए हम इसको यूज करते हैं, क्योंकि इंपिडेंस का फॉर्मूला होता है Z equals to under root of R square plus XL square. मान लो कैपेसिटर आपने नहीं लगाया तो सर्किट का इंपिडेंस कितना होगा, Z equals to under root of R square plus XL square. आप बोलोगे सर आर भी तो नहीं लगाया, तो आर तो अपने आप आ जाएगा सर्किट में, क्योंकि जिस कॉपर वायर की कॉयल बनी हुई है उसका कुछ रेजिस्टेंस होगा। और एक्सएल क्या होगा, self inductance of the coil. तो इससे फायदा क्या होगा, इससे इंपिडेंस बढ़ेगा। जितना एल ज़्यादा होगा, एल जितना ज़्यादा होगा, एक्सएल वाला फॉर्मूला उसके अंदर एल आता है, XL equals to omega into L. तो एल अगर बढ़ेगा तो इंपिडेंस बढ़ जाएगा। इंपिडेंस बढ़ने से क्या होगा, सर्किट में करंट कम फ्लो होगा।
सर्किट में करंट को अगर रिड्यूस करना है तो इंपिडेंस को बढ़ाना पड़ता है। इंपिडेंस को बढ़ाना है तो हम क्या करेंगे, ये जो सेल्फ इंडक्टेंस है वो ज़्यादा लेंगे इस कॉइल का या सोलेनॉइड का, जिससे जेड बढ़े, और जेड बढ़ेगा तो करंट कम होगा। अच्छा, करंट को कम क्यों करना है? तो कई बार क्या होता है, कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिनको कम वोल्टेज या कम करंट सप्लाई में देना होता है। सपोज करो अपने घर पे जो ट्यूबलाइट होती है, है ना, ट्यूबलाइट की बात करते हैं तो ट्यूबलाइट के अंदर भी choke coil लगी होती है। उसके बीच में जो एक छोटी सी डिब्बी होती है ना, आपने देखा होगा, उसके अंदर choke coil होती है एक। उसका काम क्या होता है, देखो ट्यूबलाइट को ऑन होने के लिए या वर्किंग के लिए 220 वोल्ट सप्लाई नहीं चाहिए होती है, उससे कम वोल्टेज चाहिए उसको। सपोज करो 100 वोल्ट चाहिए, अब आपने उसको सप्लाई 220 वोल्ट दे दी तो उससे क्या हो सकता है, वो ख़राब हो सकती है। तो ऐसे कोई चीज़ हो ना, जो ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो हाई वोल्टेज पे ख़राब हो, हाई करंट अगर उसमें से पास हो तो ख़राब हो सकता है। तो वो क्या होगा, उसको सेव करने के लिए या उसको बचाने के लिए हम दो तरीके हैं, या तो रेजिस्टेंस लगा दो सर्किट में, लेकिन उससे क्या होगा, हीट की फॉर्म में एनर्जी का लॉस होगा, है ना। जो रेजिस्टेंस एवरेज पावर कंज्यूम करता है उसका फॉर्मूला देखो, आपको एवरेज पावर जो एसी सर्किट में कंज्यूम होगी उसका फॉर्मूला बताया था, क्या फॉर्मूला होता है, average power equals to E R M S I R M S cos phi. Resistance के लिए फाई क्या होता है, जीरो डिग्री, इसका मतलब वो मैक्सिमम पावर कंज्यूम करेगा और उसको हीट में कन्वर्ट करता रहेगा। सर्किट में अपना इंस्ट्रूमेंट तो कम करंट लेगा, वो तो बच जाएगा, सेफ रहेगा, लेकिन जो एनर्जी हम सप्लाई करेंगे उसका काफ़ी पोर्शन वो हीट की फॉर्म में वेस्टेज कर देगा। तो हमको कुछ ऐसा तरीका निकालना है जिससे हीट की फॉर्म में एनर्जी का लॉस भी नहीं हो और सर्किट में करंट कम फ्लो हो बस, है ना। तो हमने क्या किया, सर्किट में एक इंडक्टर लगा दिया और उसका सेल्फ इंडक्टेंस ज़्यादा है और रेजिस्टेंस कम है, तो हीट कम प्रोड्यूस करेगा और सेल्फ इंडक्टेंस ज़्यादा होने की वजह से इंपिडेंस को बढ़ाएगा, जिससे करंट कम फ्लो होगा, एसी करंट सर्किट में कम फ्लो होगा। कम फ्लो होगा तो क्या होगा, करंट को कंट्रोल कर लिया अपन ने, क्या इसमें हीट लॉस नहीं होगा। तो अभी आपको बताया था कि एवरेज पावर कितनी कंज्यूम करेगा इंडक्टर, इंडक्टर के लिए फाई कितना होता है, पाई बाई टू। इंडक्टर के लिए फाई कितना होगा, पाई बाई टू होगा, इस वजह से कोस पाई बाई टू क्या बनेगा, जीरो। तो इंडक्टर एवरेज कितनी पावर कंज्यूम करेगा, जीरो। इंडक्टर कितनी एवरेज पावर कंज्यूम करेगा, ठीक है, जीरो पावर कंज्यूम करेगा, मतलब बिना पावर कंज्यूम किए, बिना सर्किट से पावर खर्च किए, ये क्या करता है, सर्किट में करंट को रिड्यूस कर सकता है, ठीक है। तो एक तरह से हमने क्या किया, सर्किट का इंपिडेंस बढ़ाने के लिए इसको यूज़ किया। तो ऐसे सर्किट जहाँ पे कम वोल्टेज चाहिए होता है, कम करंट हमको चाहिए होता है, वहाँ पे रेजिस्टेंस की बजाय हम क्या यूज़ करेंगे ऐसे सर्किट में, इंडक्टर या choke coil यूज़ करेंगे, ठीक है। समझ में आया क्या इसका मतलब, choke coil नाम क्यों रखा, समझ में आया आपको? चोक मतलब रुकावट एक तरह से, तो ये रुकावट पैदा करता है एसी के लिए, एसी को कम फ्लो होने देगा। समझ में आई है ना, ये टॉपिक समझ में आया क्या सबको? शॉर्ट नोट टाइप आपको इसके ऊपर मिलेगा कि choke coil क्या होती है, कहाँ पे यूज करते हैं। अगर आपको पूछा जाए, एक क्वेश्चन बहुत पॉपुलर है इस पे कि क्या हम डीसी सर्किट के अंदर भी choke coil यूज कर सकते हैं, बताओ सोच के।
एक डीसी वोल्टेज सोर्स है, उसका वोल्टेज कम करना है किसी सर्किट में, मतलब किसी इंस्ट्रूमेंट को कम वोल्टेज सप्लाई करना है। आपने 200 वोल्ट की बैटरी लगा दी, एक इंस्ट्रूमेंट को 100 वोल्ट ही चाहिए, तो 100 वोल्ट आपको बीच में या 100 वोल्ट ही उसको चाहिए, बाकी आपको करंट कम फ्लो करवाना है उसमें, ये मान लो, तो क्या उसमें भी हम choke coil यूज़ कर सकते हैं? डीसी सर्किट में क्यों नहीं यूज़ कर पाते इसको? डीसी सर्किट में यूज़ नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे? क्योंकि डीसी सर्किट में जो फ्रीक्वेंसी होती है वो जीरो होती है, और जीरो फ्रीक्वेंसी होगी तो एक्सएल क्या रहेगा? ये जो एक्सएल है ना, एक्सएल का फॉर्मूला क्या होता है? ओमेगा एल। ओमेगा जीरो होगा तो एक्सएल जीरो होगा, मतलब ये कोई अपोजिशन करेगा ही नहीं डीसी का। तो डीसी सर्किट में इसको यूज़ नहीं करते हैं। वन मार्क्स वाला क्वेश्चन आता है ये कि हम क्या choke coil को डीसी सर्किट में यूज़ कर सकते हैं, अगर नहीं कर सकते तो क्यों नहीं कर सकते? तो इसलिए नहीं कर पाएंगे क्योंकि डीसी की फ्रीक्वेंसी जीरो है और ये उसका अपोजिशन ही नहीं करता, इसलिए नहीं यूज़ कर पाते। ठीक है, सिर्फ एसी सर्किट के लिए ये डिवाइस यूज़ किया जाता है। कहाँ पे यूज़ करेंगे? केवल और केवल एसी सर्किट्स के अंदर।